हेलो बच्चों, welcome to BALAJI VIDYAPEETH। आज हम स्टार्ट करेंगे अपनी chemical properties of haloalkanes and haloarenes. ठीक है, इस Chemical Properties में हमारे तीन पार्ट्स हैं बच्चों, reaction with metals, nucleophilic substitution और एलिमिनेशन रिएक्शन। तो इस वीडियो में हम अपना nucleophilic substitution को पढ़ेंगे। ठीक है, आप लोग हेडिंग लगा लीजिए, chemical properties of haloalkanes and haloarenes। Chemical properties, chemical properties of haloalkane, of haloalkane and haloarenes, and haloarenes। ठीक है, इनकी Chemical Properties आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही अच्छी हैं, समझ में आने वाली है, सारी इजी है क्योंकि कोई ज़्यादा मुश्किल है नहीं। ठीक है, जैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज हमने कवर करी थी उसी तरह से Chemical Properties भी कवर करेंगे। थोड़ा कॉन्सेप्चुअल भी है इसमें पार्ट। ठीक है, इसमें हमारा हम nucleophilic substitution पढ़ेंगे, nucleophilic substitution पढ़ेंगे, सब्स्टिट्यूशन और क्या पढ़ेंगे, और इसमें हम पढ़ेंगे बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन, या जिसे हम एलिमिनेशन रिएक्शन भी बोलते हैं, बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन। और पढ़ेंगे हम इसमें रिएक्शन विद मेटल। क्या पढ़ेंगे? रिएक्शन विद मेटल, जिसमें हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाएंगे। क्या बनाएंगे? ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनाएंगे। ठीक है, रिएजेंट ये होता है मेरे बच्चों आर एम जी एक्स। ठीक है, एल्काइल ग्रुप, मैग्नीशियम और हैलाइड का मिक्सचर जो होता है उसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बोलते हैं। तो आज हम कवर करेंगे अपना nucleophilic substitution. ये और ये हम एक वीडियो में कवर कर लेंगे। ठीक है, ये थोड़े छोटे-छोटे टॉपिक हैं, ये थोड़ा बड़ा टॉपिक है। ठीक है, मतलब इस वीडियो में हम सिर्फ इसी की चर्चा करेंगे ज्यादा। तो आप हेडिंग लगा लीजिए nucleophilic substitution पूरे जोश के साथ। ठीक है, बढ़िया टॉपिक है, मजा आने वाला है। स्टार्ट करते हैं nucleophilic substitution. चलिए, तो nucleophilic substitution होता क्या है बच्चों? Nucleophilic, nucleophilic substitution, substitution क्या होता है बच्चों? मान लीजिए ये मेरा कोई न्यूक्लियोफाइल है, ये मेरा कोई न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, इसे मेरे को किसी एल्काइल ग्रुप के मतलब हेलो एल्केन में मेरे को लगाना है। ये मेरा एल्काइल ग्रुप, ये मेरा हैलाइड, ये हेलो एल्केन है। ठीक है, होगा क्या, होगा क्या, जो मेरा एक्स है वो मेरा न्यूक्लियोफाइल की पोजीशन पे आ जाएगा और जो मेरा न्यूक्लियोफाइल है वो मेरा एक्स की पोजीशन पे आ जाएगा। सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। सब्स्टिट्यूशन मतलब क्या? पोजीशन का एक्सचेंज करना। और हमने क्या बोला? Nucleophilic Substitution, यानी कि किसकी पोजीशन चेंज हो रही है? न्यूक्लियोफाइल की पोजीशन चेंज हो रही है। कहां से? हैलाइड से न्यूक्लियोफाइल की, है ना। तो देखो होगा क्या, जो मेरा आर है इससे मेरा क्या जुड़ जाएगा? न्यूक्लियोफाइल, और बाहर क्या निकल जाएगा? एक्स, ठीक है। तो एक बेसिक मैंने तुम्हें आइडिया दिया कि Nucleophilic Substitution होता क्या है। होता क्या है? न्यूक्लियोफाइल की पोजीशन चेंज होती है किसके साथ? एक्स के साथ, ठीक है। अच्छा, ये तो हमारा बेसिक आइडिया हो गया। अब हमें पहले पता होना चाहिए कि जो हमारा न्यूक्लियोफाइल है वो होता क्या है। न्यूक्लियोफाइल ये क्लास इलेवेंथ का हमारा टॉपिक है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है हमारा, इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, है ना, ये थोड़ा सा सुन लेते हैं, समझ में आ जाएगा टॉपिक, है ना। देखो न्यूक्लियोफाइल क्या होता है? An electron rich species, an electron rich species which easily donates its electrons, which easily donates its electron या फिर its pair of electron, pair of electron to form a new bond, to form a new bond, ठीक है। ये वो स्पीशीज होती हैं, स्पीशीज मतलब ये वाले हमारे, अ, ग्रुप होते हैं या बोल सकते हैं हम, जिस जो क्या करते हैं इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देते हैं अपने एक ग्रुप, मतलब ये बहुत ज्यादा अमीर स्पीशी होती है, इस, इनके पास भरपूर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, भरपूर मात्रा में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जितने मांगोगे उतने मिल जाएंगे, इतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन के पास होते हैं, ठीक है। तो आप ऐसे भी समझ सकते हो, जितने मेरे माइनस साइन वाले ग्रुप हैं वो सारे मेरे न्यूक्लियोफाइल होते हैं, या जितने, है ना, मतलब जितने भी नेगेटिव साइन वाले, क्योंकि हमें पता है केमिस्ट्री पे जिन पे भी नेगेटिव चार्ज होता है उन पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और जिन पे पॉजिटिव चार्ज होता है उन पे कम इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। तो जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज जिस पे होगा उस पे उतना ज्यादा इलेक्ट्रॉन होंगे, वो उतना अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, ठीक है। An electron rich species, electron rich species मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जिस पे ज्यादा होंगे, वो क्या करता है, अपने electrons easily donates its pair of electron, अपने कोई भी दो इलेक्ट्रॉन, भाई बॉन्ड को बनने में दो ही तो इलेक्ट्रॉन लगते हैं, एक ये इलेक्ट्रॉन एक ये इलेक्ट्रॉन, तो कोई भी दो, दो इलेक्ट्रॉन लगता है बॉन्ड को बनने में, ठीक है। Which easily donates its pair of electron to form a new bond, ठीक है। ये कोई भी मतलब बॉन्ड बनाने के लिए अपने दो इलेक्ट्रॉन को इजीली लूज कर देता है। बात करते हैं इलेक्ट्रोफाइल की, ये क्या होता है, एन इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीशी, ठीक है। ये क्या होता है, एन इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट स्पीशी। इसकी हम ज्यादा बात नहीं करेंगे यहाँ पे, हमें अपना न्यूक्लियोफाइल पढ़ना है।
डिफिशिएंट स्पीशी होती है ये मेरी। ये होता है मेरा गरीब, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का गरीब, ठीक है, मतलब जिसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत ही कम है, यानी कि जितने भी पॉजिटिव चार्ज वाले ग्रुप होते हैं वो सारे मेरे, अ, इलेक्ट्रोफाइल की कैटेगरीज में आते हैं, क्योंकि उन पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत कम होते हैं, ठीक है, और जितने भी नेगेटिव वाले होते हैं वो सारे मेरे न्यूक्लियोफाइल होते हैं। आ गया समझ में? एक और चीज समझ लेते हैं बच्चों, लिविंग ग्रुप। लिविंग ग्रुप क्या होता है? लिविंग ग्रुप, लिविंग ग्रुप क्या होता है? लिविंग ग्रुप देखिए इधर समझते हैं, ये मेरा न्यूक्लियोफाइल है, ये मेरा हैलाइड है। क्या है? ये मेरा न्यूक्लियोफाइल, ये मेरा हैलाइड। अब जैसे ही ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आएगा, ये एक्स यहाँ से मेरा लीव कर जाएगा, तो क्या मैं इसे लिविंग ग्रुप बोल सकता हूँ क्या? ये जो एक्स है यहाँ पे मेरा लिविंग ग्रुप की तरह वर्क कर रहा है क्या? बिल्कुल वर्क कर रहा है लिविंग ग्रुप की तरह। लिविंग ग्रुप का नाम से पता चल रहा है लिविंग ग्रुप, जो छोड़ के चला जाए, जो लीव कर जाए, है ना। ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे एक्स की पोजीशन पे आया और एक्स वहां पे लीव कर गया और खुद का एक स्टेबल स्पीशी बना लिया, खुद का एक स्टेबल स्पीशी बना लिया, खुद का एक स्टेबल स्पीशी बना लिया, ठीक है। तो इसका देखो क्या लिखेंगे, an a substituent, a substituent which easily, which easily, a substituent, a substituent which easily withdraws its bonding electron, which easily withdraw, withdraw its bonding electron, its bonding electron to form, to form a new stable species, ठीक है। इसने अपनी एक नई स्टेबल स्पीशी बना ली, मतलब ये खुद अकेला ही क्या है, स्टेबल है, ठीक है। और जो न्यूक्लियोफाइल है वो किसके साथ जाके जुड़ गया, हैलाइड के साथ। तो आगे समझ में, न्यूक्लियोफाइल क्या होता है, एन इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशी, जिसके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत ज्यादा होते हैं। और इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, एक पुअर स्पीशी इलेक्ट्रॉन्स की, जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बहुत कम होते हैं। और लिविंग ग्रुप क्या होता है, जो छोड़ के चला जाए, है ना। बेसिकली ये एक्स यहाँ से चला गया और उसके साथ क्या जुड़ गया है, न्यूक्लियोफाइल जुड़ गया। तो एक्स यहाँ पे एक लिविंग ग्रुप की तरह काम कर रहा है बच्चों। आगे समझ में, चलें आगे, चलें, इसे रब कर रहा हूं मैं, ठीक है। अच्छा, अब ये जो मेरा रिएक्शन होता है बच्चों Nucleophilic Substitution, ये मेरा दो टाइप्स का रिएक्शन होता है, ठीक है। वैसे तो बहुत सारे टाइप होते हैं इसमें, बट हमारे सिलेबस में दो टाइप्स के रिएक्शन है, SN1 और SN2। अब वो रिएक्शंस हम यहाँ पे देखेंगे, SN1 और SN2 यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। ये मेरे दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है SN1 और एक होता है मेरा SN2, SN1 और SN2, ठीक है। इसका नाम होता है सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन nucleophilic nucleophilic unimolecular, ठीक है, unimolecular substitution nucleophilic substitution nucleophilic bimolecular, ठीक है। S N one S N two, substitution nucleophilic unimolecular है ना, यूनिमाले वन, पावर वन है, इस ऊपर स्टेप में पावर वन क्यों लगी है ये भी मैं बताऊंगा, इसमें पावर टू क्यों लगाई है हमने ये भी मैं बताऊंगा। इसमें थोड़ा केमिकल kinetics का हमारा रेट आता है, ठीक है, रेट क्या होता है, रिएक्शन की स्पीड कितनी है, ठीक है। और ये देखो सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक बाईमोलिक्यूलर, बाई दो के लिए लगाते हैं, ठीक है। आगे समझ में दो टाइप्स के मेरे रिएक्शन होते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे SN2 को पढ़ते हैं बच्चों, SN2 क्या होता है, उसके बाद SN1 पे आएंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, SN2 start करते हैं अपना सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक बाईमोलिक्यूलर, हेडिंग लगा लीजिए, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक न्यूक्लियोफिलिक बाईमोलिक्यूलर कैसे करना है, कैसे करना है देखो मैं इसे आपको बहुत अच्छे से देख ट्रिक से समझाऊंगा। ये मेरे पास इधर हमारा कार्बन है, ठीक है, कार्बन है, इससे मेरे ये तीन हाइड्रोजन अटैच्ड हैं, ठीक है, और इधर एक एक्स अटैच्ड है, ठीक है। ये मेरा एक एल्काइल हैलाइड रेडी हो गया है यहाँ पे। इसमें मेरे को ऐड करना है अपना क्या, न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है। क्या ऐड करना है, न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है, ठीक है। अब आप खुद समझिए, जो मेरे हैलाइड होते हैं वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं कार्बन से, ठीक है। तो ये मेरा हैलाइड ही तो है, तो मैं बोल सकता हूँ इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज होगा और इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा, है ना। इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इस पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये कार्बन से इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ खींच लेता है। आपको पता है ना, इंडक्टिव इफेक्ट है ना, नेगेटिव वो पॉजिटिव टू नेगेटिव जा रहा है, जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो कार्बन से इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच रहा है, तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है कार्बन से, इसी वजह से तो इलेक्ट्रॉन्स खींच रहा है, इस पर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी ज्यादा है। वहीं बात करें हम न्यूक्लियोफाइल की, तो हमें तो पहले से ही पता है कि न्यूक्लियोफाइल पे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होते हैं, तो इस पे ऑटोमेटिकली पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक दिक्कत आती है, वो दिक्कत क्या है सुन लो। ये जो मेरा न्यूक्लियोफाइल है, आप खुद सोचो, ये जो मेरा न्यूक्लियोफाइल है ये इस पे अटैक कर रहा है, जैसे ही ये इस पे अटैक करता है तो आप खुद सोचिए नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, क्या ये नेगेटिव नेगेटिव आपस में जुड़ सकते हैं? कभी भी नहीं जुड़ सकते। हमें पता है कि like charges repel each other and unlike charges attract each other. जो सेम चार्जेस होते हैं नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं, है ना, और पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं।
तो ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आ ही नहीं सकता। भाई ये सामने से आ रहा है अपना, और सामने से क्या कह दिया हैलाइड ने, भाग यहाँ से भाग, मैं नहीं आने दूंगा तेरे को, है ना। क्यों? क्योंकि ये भी नेगेटिव है और ये भी नेगेटिव है, और नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं, ठीक है। नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं। पहले मैं आपको देखो पूरा पहले बना लेता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगा, है ना। इतना तो आपको समझ में आया ना कि यहाँ से सामने से जा ही नहीं सकता। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि नेगेटिव नेगेटिव है तो आपस में रिपेल करेंगे। तो देखो अब जो ये न्यूक्लियोफाइल है ना, अब ये न्यूक्लियोफाइल क्या करता है, ये सामने से ना जाके ये पीछे से जाके अटैक करता है इस पे, है ना। ये हाइड्रोजन ये कुछ ज्यादा असर नहीं करते, बहुत टुच्चे से मतलब छोटे छोटे एटम होते हैं, कुछ ज्यादा असर नहीं करते, है ना। इन्हें हम ना के बराबर ही मानते हैं, जैसे आपने फिजिक्स में पॉइंट चार्ज पढ़ा होगा, है ना, उसी तरह का है इनका भी कुछ काम। तो ये न्यूक्लियोफाइल ना आगे से तो जाता नहीं अब, क्यों? क्योंकि आगे हैलाइड बैठा है, है ना, आगे भी हैलाइड बैठा है, इसकी बराबरी का बंदा बैठा है, उसे टक्कर क्यों लेगा, ये पीछे से जाएगा, तीन तीन को अकेले पेल देगा, क्योंकि हाइड्रोजन बच्चे हैं तीनों, है ना, एक को इधर से उठाएगा, एक उधर से आएगा, एक को लात मार देगा, वो भाग जाएगा दूर, ठीक है। तो ये न्यूक्लियोफाइल पीछे से जाता है, और जो ये पीछे से जाता है ना तो ये स्लो स्टेप होता है बच्चों। जब न्यूक्लियोफाइल पीछे से जाके अटैक करता है तो ये स्लो स्टेप होता है मेरा, ठीक है। जब पीछे से जाके अटैक करेगा तो अब देखो इसने पीछे से जाके अटैक करा, जैसे ही ये पीछे से जाके अटैक करता है, अब यहाँ पे होता क्या है वो देखो, ये मेरा कार्बन और ये हाइड्रोजन, ये देखिए ये मेरा न्यूक्लियोफाइल पीछे से आया, ये मेरा न्यूक्लियोफाइल है, दिख रहा है ना न्यूक्लियोफाइल, ये मेरा पीछे से आके बॉन्ड बना रहा है और ये मेरा हैलाइड का बॉन्ड है, ठीक है। अब देखना मजा आएगा, जैसे ही ये न्यूक्लियोफाइल पीछे से आके इस पर अटैक करता है, कार्बन क्या करता है, न्यूक्लियोफाइल के साथ बॉन्ड बनाना स्टार्ट करता है और हैलाइड के साथ बॉन्ड तोड़ना स्टार्ट करता है, ठीक है, एट अ पर्टिकुलर टाइम, एक सेम टाइम में काम हो रहा होता है ये, ठीक है। और इस टाइम पे जो मेरे कार्बन की वैलेंसी आप खुद देख लो कितनी है, एक दो तीन चार पांच, पेंटावैलेंट हो रहा है कार्बन, जो कि कभी होता नहीं है। तो इस टाइम पे कार्बन की एनर्जी काफी ज्यादा हाई होती है बच्चों, काफी ज्यादा हाई होती है, और इस स्टेट को हम बोलते हैं ट्रांजिशन स्टेट। क्या बोलते हैं? ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं, ठीक है, ट्रांजिशन स्टेट बोलते हैं, ठीक है। देखिए मान लीजिए मैं आपको एक पेन से बना के दिखाता हूँ, मेरे पास एक पेन मैं ले लेता हूँ, ठीक है। हम्म, जैसे मान लीजिए ये है मेरे पास पेन है, ठीक है, और ये न्यूक्लियोफाइल है, ये पीछे से न्यूक्लियोफाइल ऐसे आ रहा है, जैसे ही ये न्यूक्लियोफाइल, ये ढक्कन है ना, ये न्यूक्लियोफाइल जैसे ही आके बॉन्ड बनाया इस कार्बन के साथ, ये हैलाइड यहाँ से जाने लगा, ठीक है। ना तो अभी हैलाइड का बॉन्ड पूरी तरह टूटा है, ना अभी न्यूक्लियोफाइल का बॉन्ड पूरी तरह बना है, ठीक है, बस दोनों प्रगति पे, कार्य प्रगति पर चल रहा है, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल बॉन्ड बना रहा है और हैलाइड बॉन्ड तोड़ रहा है अपना, या फिर हम बोल सकते हैं कि कार्बन जो है वो उसके साथ अपना बॉन्ड तोड़ रहा है, रिमूव कर रहा है, ठीक है। तो इस केस में कार्बन की एनर्जी काफी ज्यादा होती है, क्योंकि कार्बन पेंटावैलेंट हो ही नहीं सकता, कार्बन की वैलेंस तो चार होती है, है ना, वो चार बॉन्ड बना के स्टेबल रहेगा, पांच थोड़ी ना बना देगा, है ना। तो जैसे ही हमारी ट्रांजिशन स्टेट बनती है, कार्बन की वैलेंसी पेंटावैलेंट होने लगती है, इस केस पे कार्बन की एनर्जी काफी ज्यादा हाई होती है। इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनता है बच्चों, ये है, अभी जैसे जैसे बॉन्ड बन रहा है तो ये हमारा बॉन्ड बन रहा है, बॉन्ड बन रहा है, एक स्टेज पे आके जैसे ही पूरा बॉन्ड न्यूक्लियोफाइल का बन जाएगा और जैसे ही हैलाइड का पूरा बॉन्ड टूट जाएगा, एनर्जी काफी अच्छी उसमें रिलीज हो जाएगी, फिर हमारे स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। इस पे ज्यादा ध्यान नहीं देना, ये नॉर्मल चीज है, ठीक है, इतना कोई पूछेगा भी नहीं, आपको ये समझ में आना चाहिए, ठीक है, कि ट्रांजिशन स्टेट में हो क्या रहा है, न्यूक्लियोफाइल बॉन्ड बना रहा है और हैलाइड बॉन्ड अपना तोड़ रहा है। पीछे से क्यों गया, क्यों गया था पीछे से न्यूक्लियोफाइल, क्योंकि आगे तो हैलाइड बैठा था और नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को रिपेल करते हैं, तो ये पीछे से गया, पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। अब तुम ये भी कहोगे ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है तो ऑलरेडी अट्रैक्ट होंगे एक दूसरे से, लेकिन ये पीछे से जैसे गया इसने अट्रैक्ट मारा और ये देखो कार्बन इसके साथ चिपकने लगा, है ना, ये धोखेबाज कार्बन, ठीक है, ये दोगला कार्बन है, इसे जहां मर्जी वहां मुंह मारता है ये, ठीक है। आ गया समझ में इतना। तो ये ट्रांजिशन स्टेट बनती है, उसके बाद देखिए क्या होता है हमारा, जो हमारा बनता है वो कुछ ऐसा बनता है, फाइनल जो हमारा बनता है वो ये बनता है। ये मेरा न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे लग गया और बाहर क्या निकल गया, एक्स। तो अब, अब एक चीज और सोचिए, अभी मेरे हाइड्रोजन कैसे थे, इधर की तरफ थे कि नहीं थे, है ना, हाइड्रोजन मेरे इधर की तरफ है। जैसे ही मेरा यहाँ पे ट्रांजिशन स्टेट बनी और ट्रांजिशन स्टेट के बाद देखिए मेरा हाइड्रोजन कैसे चलेगा, इधर की तरफ हो गए, मतलब उल्टे हो गए, जैसे छतरी उल्टी हो जाती है ना, छतरी मेरी ऐसे होती है, ये मेरी छतरी है और छतरी जब उल्टी होती है तो वो कैसे हो जाती है, फिर वो फिर कुछ ऐसा हो जाती है। तो वही हुआ है, अभी हाइड्रोजन ऐसे है और ट्रांजिशन स्टेट बनने के बाद हाइड्रोजन ऐसे हो गए, ठीक है। जो ये होता है बच्चों, इसे हम बोलते हैं वॉल्डन इन्वर्जन। क्या बोलते हैं, वॉल्डन इन्वर्जन, ठीक है। ये रिटेंशन था, इसे बोलते हैं Walden inversion. S N two reaction में हमें वॉल्डन इन्वर्जन देखने को मिलता है। ये पॉइंट आप नोट कर लो, ठीक है, कि SN2 reaction में हमें क्या देखने को मिलता है, वॉल्डन इन्वर्जन। वॉल्डन इन्वर्जन क्या, हाइड्रोजन ऐसे थे उसके बाद ऐसे हो गए, ठीक है, वॉल्डन इन्वर्जन ये लिख लो, ये एग्जाम में पूछता है, ठीक है। SN2 में हमें वॉल्डन इन्वर्जन देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है, वॉल्डन इन्वर्जन देखने को मिलता है। आ गया समझ में, ये रिएक्शन समझ में आ गया अच्छे से, चले आगे। चलिए अब बात करते हैं अपनी इसकी रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगा, हमारा रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगा। देखिए मान लीजिए ये तो अभी मेरा ऐसा था, ठीक है। इसमें मेरे को न्यूक्लियोफाइल ऐड करना है, तो अभी हमने ऐड किया था, ये पीछे से जाके इस पर अटैक कर रहा था, ठीक है। हम एक पॉइंट ले लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पे जो इसकी रिएक्टिविटी है न्यूक्लियोफाइल की वो कितनी है, थर्टी है। कितनी है, थर्टी परसेंट है। कितनी है, थर्टी परसेंट है। अब मैं इसमें क्या करता हूँ, अब इसमें मैं नेक्स्ट केस लेता हूँ और नेक्स्ट केस में मैं क्या करता हूँ, इस सी के साथ दो तो हाइड्रोजन जोड़ दिए मैंने और एक मैंने जोड़ दिया सी एच थ्री ग्रुप, एक मैंने क्या जोड़ दिया, सी एच थ्री ग्रुप जोड़ दिया, है ना। अब देखिए, अब इसमें न्यूक्लियोफाइल ऐड करूंगा मैं तो वापस से पीछे जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक क्या लग गया है, मिथाइल ग्रुप लग गया, और मिथाइल ग्रुप इसे रिपेल करेगा। क्या करेगा, मिथाइल ग्रुप इसे रिपेल करेगा। और यहाँ पे हम बोलते हैं कि यहाँ पे अगर इसकी रिएक्टिविटी थर्टी परसेंट थी तो वो घट के कितनी हो जाती है बच्चों, जीरो पॉइंट जीरो, यहाँ पे बोल देते हैं कि हम वन परसेंट हो जाती है। कितनी हो जाती है, वन परसेंट हो जाती है। कब, जब एक मिथाइल ग्रुप लग जाता है। इसने कहा कोई बात नहीं, जुड़ तो गए हैं ना, एक परसेंट चार्ज तो था, जुड़ गए, कोई बात नहीं। उसके बाद वापस से मैंने कार्बन बनाया, अब एक हाइड्रोजन दो मिथाइल ग्रुप, एक हाइड्रोजन और दो मिथाइल ग्रुप, इधर एक्स लगा दिया, ठीक है, और इधर मैं वापस से अब इसमें क्या जोड़ रहा हूँ, न्यूक्लियोफाइल जोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो आप खुद देखो, अब दो मिथाइल ग्रुप है, अब क्या ये दो मिथाइल ग्रुप इसको आने देंगे, यहाँ पे जगह ही नहीं बचेगी, है ना, जगह ही नहीं बचेगी उसे आगे, आगे तो भाई आगे हैलाइड है, पीछे दो दो मिथाइल ग्रुप, इतने भारी भारी मिथाइल ग्रुप लग गए, है ना। स्टेरिक हिंड्रेंस यहाँ पे क्रिएट हो जाती है बच्चों, जो यहाँ पे रिपल्जन बनती है ना, उस रिपल्जन को हम केमिस्ट्री में क्या बोलते हैं, स्टेरिक हिंड्रेंस बोलते हैं, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम में पूछता है, स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछता है स्टेरिक हिंड्रेंस। अच्छा, यहाँ पे जो मेरी रिएक्टिविटी बचती है ना बच्चों, बचती है zero point zero two percent, ठीक है। तीसरा केस क्या होता है, तीसरे केस में मान लीजिए मेरा कार्बन है और तीनों उस पर मैंने लगा दिया C H three, C H three और सी एच थ्री, और ये एक्स लग गया। अब इसमें मैं न्यूक्लियोफाइल ऐड करूंगा तो आप देख सकते हैं जगह ही नहीं है न्यूक्लियोफाइल को जाने की, तो इस केस में न्यूक्लियोफाइल रिएक्ट करता ही नहीं है, रिएक्ट करता ही नहीं है, छोड़ देता है। तो इस केस में जो मेरी रिएक्टिविटी हो जाती है वो होती आती है जीरो परसेंट। इस केस में जो मेरी रिएक्टिविटी हो जाती है वो हो जाती है जीरो परसेंट, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे अच्छा रिएक्ट कौन करेगा, वन डिग्री अल्काइल हैलाइड। डिग्री तो पता करनी आती है ना, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा है वो अगर एक कार्बन से जुड़ा है या किसी भी कार्बन से नहीं जुड़ा है, जैसे ये कार्बन किसी भी कार्बन से नहीं जुड़ा तो ये वन डिग्री अल्काइल हैलाइड है। ये कितने डिग्री है, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा है वो एक ही कार्बन से जुड़ा है तो वन डिग्री।
ठीक है, इस पे आइए। हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा है वो दो कार्बन से जुड़ा है तो टू डिग्री, और हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा है वो तीन कार्बन से जुड़ा है तो थ्री डिग्री। ठीक है, तो सबसे बढ़िया रिएक्ट कौन करते हैं? वन डिग्री एल्काइल हैलाइड्स। कौन से रिएक्ट करते हैं सबसे बढ़िया? वन डिग्री एल्काइल हैलाइड में SN2 reaction में। और उसके बाद टू डिग्री, और सबसे कम करता है या जो करता ही नहीं है वो कौन है? थ्री डिग्री। ठीक है, तो लिखते हैं कि यहाँ पे the reactivity, reactivity order of SN2 क्या हो जाएगा मेरा? Three degree free, one degree greater than two degree greater than three degree. ठीक है, ये हो जाएगा इसका रिएक्टिविटी ऑर्डर, ये हो जाएगा इसका रिएक्टिविटी ऑर्डर। ठीक है, जैसे जैसे भीड़ बढ़ेगी वैसे वैसे स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ेगा और हेलोजन जो है वो यहाँ पे आना, मतलब जो मेरा न्यूक्लियोफाइल है वो उसके साथ जुड़ना नहीं चाहेगा। ठीक है, इसके साथ जुड़ना नहीं चाहेगा। ठीक है, चलिए अब आप मेरे को एक चीज बताना, मैं पूछता हूँ आपसे। ठीक है, एक चीज बताना, अच्छा ये मेरे को बताओ, C H three C H C H three और इधर मैंने एक्स लगा दिया और C H three C H two X, बताओ इसमें से कौन सा कंपाउंड या मेरा है ना, कौन सा कंपाउंड मेरा सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा SN2 की तरफ, मतलब SN2 reaction में कौन सा जल्दी रिएक्ट करेगा? तो हमें पता है कि one degree alkyl halide fastest, fastest reaction करता है SN2 की तरफ। तो ये देखिए कितने डिग्री है, हेलोजन जिस कार्बन से जुड़ा है वो दो कार्बन जुड़ा है तो ये तो टू डिग्री हो गया। ये कितने डिग्री है, ये वन डिग्री है, हेलोजन जिस कार्बन जुड़ा है वो एक ही कार्बन जुड़ा है तो ये वन डिग्री हो गया है ना, ये वन डिग्री हो गया। तो कौन जल्दी रिएक्ट करेगा, ये वाला, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है कि कौन जल्दी रिएक्ट करेगा SN1 की तरफ या SN2 की तरफ, तो वो हमें यहाँ पे बताना होता है। ठीक है, आया समझ में आ गया? चले आगे। अगर ये रिएक्टिविटी ऑर्डर अभी भी नहीं समझ में आया तो एक और चीज से मैं तुम्हें समझा सकता हूँ। मान लीजिए इधर मेरा यहाँ पे एक माउस है, माउस मतलब पता है ना चूहा है, ये चूहा जो माउस है मेरा कार्बन है, और इस माउस के साथ इधर अभी कोई भी नहीं है, ये खाली है, ये स्पेस अभी खाली है, इधर भी ये खाली स्पेस है और इधर भी ये खाली स्पेस है। ठीक है, बस इधर सामने क्या जुड़ा है, इसके साथ एक डॉग जुड़ा है, माउस के साथ एक डॉग जुड़ा है और इधर एक खाली स्पेस है। ठीक है, अब इधर से कैट को अटैक करना है, कैट यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। ये जो डॉग है ये मेरा हैलाइड है, ठीक है, और ये जो माउस है ये मेरा कार्बन है, और जो खाली स्पेस है ये असल में मेरे हाइड्रोजन है। ठीक है, समझना देखो ध्यान से, इसमें मजा आएगा आपको। ठीक है, इससे ज्यादा क्लिक होगा आपके माइंड में। ठीक है, और जो मेरा न्यूक्लियोफाइल है वो मेरा कैट है, तो देखो कैट सामने से तो जाएगी नहीं क्योंकि डॉग है, है ना, ये भी नेगेटिव ये भी नेगेटिव, तो सामने जाएगी नहीं, डॉग खा जाएगा पकड़ के। तो ये पीछे से जाती है, पीछे तो खाली स्पेस है यानी कि हाइड्रोजन है, तो जैसे ये पीछे से जाती है तो पीछे से अटैक कर लेती है और माउस को पकड़ लेती है और फिर डॉग को भागना पड़ता है, है ना, क्योंकि माउस चला गया तो उसकी दोस्ती माउस के साथ थी, डॉग चला जाता है छोड़ के, ठीक है। तो ये तो वो केस हो गया हमारा वन डिग्री वाला जिसमें रिएक्टिविटी होती है। अब फिर मैंने क्या करा था, यहाँ पे एक सी एच थ्री जोड़ दिया था, मैं क्या करता हूँ इधर पीछे एक डॉग जोड़ देता हूँ, तो अब बिल्ली को पीछे से आने में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि यहाँ पे एक डॉग लग गया है ना, इधर एक डॉग आ गया, तो बिल्ली को पीछे से आने में एक दिक्कत होगी। उसी तरह से यहाँ पे एक और डॉग लगा दो, है ना, फिर एक और डॉग लगा दो, तो ये थ्री डिग्री बन गया। देखो अब कैट ना तो आगे से जा सकती ना पीछे से जा सकती, जो मैंने केस बनाया था इधर C H three C H three C H three है ना, ये ये केस बनाया था मैंने एक्स और इधर न्यूक्लियोफाइल। तो देख सकते हो नेगेटिव चार्ज इस यहाँ पे पीछे से इतने सारे सी एच थ्री ग्रुप है, ये इसे जाने की जगह ही नहीं है कार्बन के पास, है ना। तो यहाँ पे डॉग ही डॉग आ गए, आगे भी डॉग है, कैट जाएगी जाएगी कहाँ से बीच में माउस को पकड़ने, ठीक है। तो यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत ज्यादा होता है, मैं वापस से लिख रहा हूँ, ये पॉइंट लिख लेना आप, स्टेरिक हिंड्रेंस काफी ज्यादा होता है, ठीक है, स्टेरिक हिंड्रेंस काफी ज्यादा होता है। आ गया समझ में? अब अब समझ में आ गया, ठीक है, कोई डाउट तो नहीं रहा किसी को भी? अगर कोई डाउट है तो कमेंट्स में मेरे से पूछ लेना बच्चों, ठीक है, मैं रिप्लाई कर देता हूँ कमेंट्स में, ठीक है। अच्छा, ये होगी बात मेरे SN2 reaction की। अच्छा, बात ये करते हैं कि SN2 में जो टू है वो क्यों लगा है। एस एन का मतलब तो पता है सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक, लेकिन जो पावर है उसकी टू है ना, SN2 लिखते हैं ना SN2, तो ये जो टू है ये किस चीज के लिए लगाया है, व्हाट यूज, इसका यूज क्या है, क्यों लगाया था हमने, ठीक है। तो आप देखिए इधर मेरा होता था ये और न्यूक्लियोफाइल, है ना, फिर मेरा प्रोडक्ट बनता था जो भी बने, है ना, ट्रांजिशन स्टेट के बाद। तो आप ये देखिए, ये जो मेरा स्टेप होता था ये कैसा स्टेप होता था, स्लो स्टेप। कैसा स्टेप होता था, स्लो स्टेप। स्लो स्टेप क्या होता है, वो हमारा स्टेप होता है किसी भी रिएक्शन की स्पीड को जज करने के लिए, उसके रेट को जज करने के लिए, ठीक है, उसकी स्पीड को जज करने के लिए, उसकी रेट को जज करने के लिए। तो इसका जो हमारा रेट आता था वो आता था किसके इक्वल आता था, वो आता था मेरा, एक मिनट मैं इसमें इंक डाल लूं, इंक खत्म हो गई, एक मिनट बच्चों। चलिए, तो जो मेरा रेट है वो किसके इक्वल आता है, वो आता है मेरे आर एक्स के इक्वल और न्यूक्लियोफाइल के इक्वल, मतलब जितनी जल्दी रिएक्ट करेंगे उतनी जल्दी इसका रेट होगा मेरा, ठीक है, उतनी जल्दी मेरा इसका रेट होगा। ये SN2 की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। तो हम क्या बोलते हैं केमिकल kinetics में या कहीं पे भी कि स्लो स्टेप में जितने नंबर ऑफ मेरे रिएक्टेंट्स होंगे वो उसके सुपर स्टेप या उसकी पावर में जाके जुड़ जाएंगे। तो इसमें नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स आप काउंट कर लो, एक एल्काइल हैलाइड 1 और एक न्यूक्लियोफाइल 2। तो नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स यहाँ पे कितने हैं, नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स कितने हैं यहाँ पे मेरे 2 हैं, ठीक है, इसलिए हम SN2 यहाँ पे लगा देते हैं, इसलिए हम SN2 यहाँ पे लगा देते हैं। आ गया समझ में, आ गया समझ में। तो ये थी कहानी हमारी SN2 की। अब चलते हैं अपने SN1 reaction पे, nucleophilic substitution, nucleophilic substitution unimolecular है ना, इधर लिख लेता हूँ nucleophilic substitution unimolecular, ठीक है। चले देखिए, अब हमने SN2 में देखा है कि ये मेरा CH3 जुड़ा था यहाँ पे, इधर CH3 जुड़ा है और इधर CH3 जुड़ा है और ये X है और ये न्यूक्लियोफाइल है। तो हमने देखा था कि न्यूक्लियोफाइल अब इस पर अटैक करना ही नहीं चाहता, क्यों? क्योंकि पीछे इतना ज्यादा स्टेरिक हिंड्रेंस लग गया, आगे हेलोजन लग गया, तो ये अटैक ही नहीं करना चाहता। तो क्या करता है न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक ही नहीं करता, तो छोड़ देता है, चला जाता है छोड़ के, है ना भाई। पिक्चर के टिकट के लिए इतनी लंबी लाइन है कि न्यूक्लियोफाइल कहता है फिर कभी देखेंगे पिक्चर विक्चर, अभी जगह ही नहीं है यहाँ पे, कहाँ से देखेंगे, है ना, इतनी दुकान पे भीड़ है, इतनी लंबी लाइन लगी है, फिर राशन लेने गया ये, इतनी लंबी लाइन लगी है राशन की दुकान पे कि जा ही नहीं रहा, है ना, तो ये छोड़ देता है, ठीक है। अच्छा, तो अब कुछ टाइम बाद क्या होता है, कुछ टाइम बाद क्या होता है कि कार्बन जो है ये खुद ब खुद एल, इसे हैलाइड को छोड़ देता है, खुद ब खुद हैलाइड को छोड़ देता है। क्यों छोड़ देता है खुद ब खुद हैलाइड को? अब देखो, अगर आपने जीओसी पढ़ी होगी इलेवेंथ में तो आपको कार्बोकैटायन या स्टेबिलिटी के बारे में पता होगा कि जो हमारा 3 डिग्री कार्बोकैटायन है वो काफी स्टेबल होता है। ये स्टेबल 3 डिग्री कार्बोकैटायन है हमारा, ठीक है। देखिए जैसे ही ये इस हैलाइड को छोड़ेगा, इस कार्बन की एक वैलेंसी खाली, एक वैलेंसी खाली, मान लो मैं इसे हटा रहा हूँ अभी, है ना, इसने इसे छोड़ दिया, जैसे ही इसे छोड़ेगा इस पर पॉजिटिव चार्ज, तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा, ऐसा बनते के साथ इस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और ये 3 डिग्री कार्बोकैटायन होता है बच्चों, ये हमारा मोस्ट स्टेबल होता है, मोस्ट स्टेबल होता है, मैं दोबारा से बोल दे रहा हूँ, मोस्ट स्टेबल होता है, ठीक है। तो इसका रीजन क्या है, क्यों छोड़ा उस कार्बन ने हैलाइड को? उसका रीजन क्या था कि उसकी लालच थी कि जैसे ही मैं इस हैलाइड को छोड़ दूंगा मैं खुद ब खुद स्टेबल, एक अकेला स्टेबल स्पीशी बन जाऊंगा, जो कि खुद में बहुत इज्जत वाली बात होती है ना, खुद ब खुद एक स्टेबल स्पीशी बन जाऊंगा, इसलिए उसने छोड़ दिया। अब इस बेचारे को ये नहीं पता था कि न्यूक्लियोफाइल की नजर मेरे पे पहले से है, तो जैसे ही ये हैलाइड को छोड़ता है न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे आता है और आके अटैक कर लेता है, ठीक है। यहाँ पे भी हमारा बनता है बीच में, मैं आपको दिखाता हूँ बना के, इसे रब कर देता हूँ, ठीक है। वहां पे देखो हमें क्या देखने को मिलता था, SN2 में हमें वॉल्डन इन्वर्जन देखने को मिलता था। यहाँ पे बच्चों हमें रेसमिक मिक्सचर देखने को मिलता है। रेसमिक मिक्सचर क्या होता है, पहले मैं आपको रेसमिक मिक्सचर बता देता हूँ। रेसमिक मिक्सचर जो होता है हमारा वो होता है इन्वर्जन, इन्वर्जन और रिटेंशन का मिक्सचर होता है। रिटेंशन का मिक्सचर हमारा रेसमिक मिक्सचर कहलाता है। जैसे ही न्यूक्लियोफाइल इस पर जुड़ेगा, क्योंकि उसने तो भाई उसे छोड़ दिया है लाइट को, क्यों? क्योंकि वो खुद स्टेबल होना चाहता था अकेला, और ये खुद में एक स्टेबल स्पीशी होता है थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, तो न्यूक्लियोफाइल आएगा और ये इसके साथ बॉन्ड बनाएगा। तो अभी ये कुछ ऐसा दिखेगा हमें, C H three, C H three, C H three, ठीक है। इस टाइम पे जो इसकी शेप है वो कैसी है, प्लेनर है, ठीक है। कैसी है, प्लेनर है, बिल्कुल स्ट्रेट है, ना इधर ना इधर झुके हुए हैं इसके कार्बन, ना इधर झुके हुए हैं, बिल्कुल स्ट्रेट है सेंटर में। तो न्यूक्लियोफाइल की मर्जी, वो चाहे यहाँ से अटैक करे, चाहे यहाँ से, मतलब आगे से अटैक करे, चाहे पीछे से अटैक करे, वो कहीं से भी अटैक करे, जो हमारा फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो बनता है C H three, C H three, C H three और ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे मेरा लग गया है, ठीक है। तो जो SN1 reaction है, SN1 में SN1 हमने क्यों कहा, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स अब आप काउंट कर लो, है ना। ये असल में न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे प्लस में होता नहीं है, ये सिंगल होता है यहाँ पे, ठीक है। इसे मैं अगर रिमूव भी कर दूं यहाँ से तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। होता क्या है, इसमें नंबर ऑफ रिएक्टेंट वन होता है, सिंगल नंबर ऑफ रिएक्टेंट होता है, इसलिए हम इसकी सुपर स्टेप में, सुपर स्टेप में जो पावर हम लगाते हैं वो कितनी लगाते हैं, वन लगाते हैं, और यहाँ पे मेरा इसका SN1 नाम पड़ जाता है। आ गया समझ में, इसलिए इसको SN1 बोलते हैं, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ रिएक्टेंट वन होता है स्लो स्टेप में, उसमें टू होते थे, वो टू स्टेप रिएक्शन है, ये वन स्टेप रिएक्शन है, है ना। ऐसे भी समझ सकते हो। ये प्लेनर होता है तो न्यूक्लियोफाइल की मर्जी, चाहे वो आगे से अटैक करे चाहे वो पीछे से अटैक करे, ठीक है। ये मेरा SN1 है। SN1 का जो मेरा रिएक्टिविटी ऑर्डर होता है बच्चों, वो आप खुद ही समझ गए थ्री डिग्री और थ्री डिग्री में रिएक्टिविटी सबसे जल्दी होती है, है ना, क्योंकि थ्री डिग्री कार्बोकैटायन है, तो three degree greater than two degree greater than one degree, greater than one degree. अब आप ऐसे भी समझ सकते हो, जैसे मेरे पास C H three, C, C H three और ये भी सी एच थ्री और इधर एक्स लगा दिया मैंने और इधर लगा दिया C H three, C H two, X. अब आप बताओ इन दोनों कंपाउंड में से SN1 की तरफ कौन जल्दी रिएक्ट करेगा, तो हमें पता है three degree carbocation fast react करता है, तो थ्री डिग्री कौन है, ये वाला हेलोजन इस कार्बन जुड़ा है, ये कार्बन एक दो तीन कार्बन जुड़ा है, तो ये थ्री डिग्री और ये वन डिग्री और ये जल्दी रिएक्ट करेगा, है ना। तो इस तरह से SN1 पे क्वेश्चन आते हैं। आ गया समझ में, आ गया समझ में, चले आगे चले। अच्छा, तो एक चीज और समझ लीजिए बच्चों, अब कुछ कंपाउंड्स हैं जो SN1 reaction को शो करते हैं, ठीक है।
ठीक है, मेरे थ्री टाइप्स हैं, there are, there are three types जो SN1 reaction शो करते हैं। ठीक है, जो SN1 reaction शो करते हैं। एक तो होता है मेरे एल्काइल हैलाइड, एल्काइल हैलाइड, एक होते हैं मेरे बेंजाइलिक हैलाइड, बेंजाइलिक हैलाइड, और एक होते हैं मेरे एलाइलिक हैलाइड। आपने रेजोनेंस तो सुना होगा, है ना, रेजोनेंस सुना होगा। जैसे बेंजाइलिक हैलाइड का मैं स्ट्रक्चर बनाऊं तो बेंजाइलिक हैलाइड में आप देखिए ये मेरी बेंजीन रिंग होती है, बेंजीन रिंग से जुड़े हुए कार्बन से हैलोजन जुड़ा होता है तो बेंजाइलिक हैलाइड बोलते हैं। तो जो है, अ, मेरा हैलोजन है इस पे कैसा चार्ज होता है, कैसा चार्ज होता है इस पे मेरा नेगेटिव चार्ज, है ना। तो इसमें हमारा रेजोनेंस होता है बच्चों। और जैसा मेरा ये एलाइलिक है, C H two double bond C H single bond C H two और एक्स लग गया, है ना, pi sigma bond lone pair, pi sigma bond lone pair. जैसे ये हैलाइड यहाँ से हट जाएगा, ठीक है, ये हट गया, इस पे पॉजिटिव चार्ज आता है, पाई सिग्मा पॉजिटिव चार्ज या पाई सिग्मा लोन पेयर करके, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ चला जाता है और ये यहाँ चला जाता है, है ना। तो इसका हाइब्रिड स्ट्रक्चर हम बनाएंगे तो कुछ ऐसा बनता है, सी एच टू, ये सी एच और ये, ये सी एच टू, ठीक है, और इधर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज और इधर भी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, इसका हाइब्रिड स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। इतना सब हमें वैसे पता याद होना नहीं चाहिए, तो इलेवेंथ का है रेजोनेंस वगैरह। आप सिर्फ इतनी, इतना याद रखना कि एलाइलिक हैलाइड, बेंजाइलिक हैलाइड क्यों दिखा, क्यों शो करते हैं SN1, तो रीजन है due to, due to resonance, resonance की वजह से शो करते हैं, ठीक है। बोर्ड के लिए इतना काफी है, ड्यू टू रेजोनेंस शो करते हैं, आपको ये रीजन पता होना चाहिए। बेंजाइलिक हैलाइड और एलाइलिक हैलाइड क्यों शो करते हैं, तो ड्यू टू रेजोनेंस, और एलाइल, एल्काइल हैलाइड क्यों शो करता है, due to inductive effect, due to inductive effect, ठीक है। अब जिसे शौक है भैया कि जानना ही है पूरा, तो वापस से जाए इलेवंथ की जियो से उठा ले, तो आपको फिर पूरा समझ में आ जाएगा भैया क्यों शो करते हैं, ठीक है। वरना ये रीजन काफी है इतना, मेरी मानो तो बहुत है, ये रीजन सिर्फ पता होना चाहिए, ठीक है। एक और point, R F, R C L, R B R और आर आई, ठीक है। अब इसमें देखिए <clears throat> आर तो सब में सेम है, ठीक है, कौन जल्दी रिएक्ट करेगा, तो जो बेस्ट लिविंग ग्रुप होगा वो जल्दी रिएक्ट करेगा SN1 या SN2 की तरफ, है ना, SN1 या SN2 की तरफ, क्योंकि लिविंग ग्रुप जितना जल्दी एल्काइल ग्रुप को छोड़ेगा उतना जल्दी न्यूक्लियोफाइल आके अटैक करेगा, है ना। तो देखिए SN1 में या फिर SN2 में आई वाला सबसे जल्दी रिएक्ट करता है, क्योंकि आई जो है काफी बड़ा ग्रुप है और बेस्ट लिविंग ग्रुप है। जो मेरा आई है वो बेस्ट लिविंग ग्रुप है, इसलिए आई सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा। इसे भी आप नोट डाउन कर लीजिए, जो आई है वो मेरा बेस्ट लिविंग ग्रुप है। यहाँ पे आ गया समझ में।
ठीक है, आगे समझ में, और तो कुछ यहाँ पे हमारा नहीं है, ठीक है, बस इतना ही है। ठीक है, रिएक्टिविटी की बात कर लेंगे तो आई सबसे जल्दी रिएक्ट करेगा, फिर बी आर, फिर ये, क्यों? क्योंकि आई है बेस्ट लिविंग ग्रुप। ठीक है, तो ये बात हो गई बच्चों मेरे SN1 और SN2 reaction की। ठीक है, इजी थे। कोई भी डाउट अगर आपको लगता है तो आप कमेंट्स में मेरे से पूछ सकते हैं। ठीक है, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर से करना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना है। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें। All the very best.